हाय गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fire and safety guide में। आज हम Fire Fighting सिस्टम के Equipment कौन कौन से होते हैं उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं हमारे आज के सेशन को। दोस्तों, Fire Fighting Equipment के बारे में जान लेते हैं। Fire fighting techniques and equipment are used to extinguish fire and limit the damage caused by them, and it consist of large tanks, pumping system, network of pipe and hydrant and sprinkler. मतलब कि, कि फायर एक्सटिंग्विश करने के लिए अलग अलग टेक्निक्स रहती है। उसमें बड़े बड़े वाटर के टैंक्स रहते हैं, पंपिंग सिस्टम रहती है और Hydrant एंड sprinkler सिस्टम रहती है, जो कि फायर को फायर को एक्सटिंग्विश करने में ये सिस्टम का महत्वपूर्ण स्थान रहता है। दोस्तों, आगे देखते हैं कि फायर एक्सटिंग्विश करने के लिए कौन कौन से Equipment यूज होते हैं। थर्ड नंबर का जो Equipment है sprinkler. Sprinkler सिस्टम अलग अलग प्रकार के होते हैं, उसके कलर कोडिंग के हिसाब से उसे इंस्टॉल किया जाता है। और फोर्थ नंबर का जो हमारा पॉइंट है वो होस पाइप है। होस पाइप भी अलग अलग प्रकार के होते हैं, canvas hose, rubber line hose, इस प्रकार अलग अलग प्रकार के होस होते हैं। फिफ्थ नंबर का जो Equipment है होस बॉक्स। होस बॉक्स का जो यूज़ है वो होस पाइप रखने के लिए किया जाता है। और नेक्स्ट सिक्स नंबर का जो Equipment है hose reel hose. Hose reel hose का जो यूज़ है वो ज़्यादातर कंजेस्टेड एरिया में इसका यूज़ होता है। सेवन नंबर का Equipment है alarm valve. Alarm valve का वर्क रहता है वाटर फ्लो होने के बाद अलार्म बजाना, लोगों को सचेत करना। एट नंबर का Equipment है कपलिंग्स। उसमें मेल कपलिंग्स और फीमेल कपलिंग्स, ऐसी टू टाइप्स की कपलिंग्स रहती है। नाइन्थ नंबर का Equipment है shutoff nozzle. Shutoff nozzle hose reel hose से कनेक्ट रहता है। टेंथ नंबर का Equipment है air release valve. Air release valve जो है एयर रिलीज करने के लिए यूज होता है। इलेवन नंबर का जो Equipment है Branches. Branches अलग अलग प्रकार की होती है, जैसे कि फर्स्ट टाइप जो ब्रांच है वो शॉर्ट ब्रांच पाइप है। सेकंड नंबर के जो ब्रांच पाइप है ट्रिपल पर्पस टाइप ब्रांच है। थर्ड नंबर के जो ब्रांच पाइप है वो मल्टीपर्पज टाइप ब्रांच है, इसे हैंड कंट्रोल ब्रांच भी बोला जाता है। और फोर्थ नंबर के जो ब्रांच है वो रिवॉल्विंग ब्रांच है। हमारा अगला Equipment है ground monitor. थर्टीन नंबर का Equipment है double control valve. इस वॉल का Fire Fighting सिस्टम में बड़ा महत्व है। फोर्टीन नंबर का Equipment है sand bucket. इस बकेट में रेती भरी हुई रहती है, जो सॉलिड फायर में मोस्टली इसका यूज होता है।
फिफ्टीन नंबर का जो EQUIPMENT है fire brigade connection. Fire brigade connection company के एंट्रेंस गेट पे और वाटर टैंक, वाटर रिसोर्सेस और वाटर का कनेक्शन जहाँ से जहाँ पे होता है वहाँ fire brigade connection install रहता है। अगला नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर का EQUIPMENT Trailer Fire Pump. दोस्तों सेवनटीन नंबर का EQUIPMENT है foam unit. एटीन नंबर का EQUIPMENT है fireman axe. नाइनटीन नंबर का EQUIPMENT है Helmet. ट्वेंटी नंबर का EQUIPMENT है fireman suit. दोस्तों Fire Fighting Equipment कौन-कौन से होते हैं ये आज हम लोगों ने देखे, लेकिन उसका यूज़ कैसे होता है ये सब अगले वीडियो में पूरा डिटेल्स में जानेंगे। दोस्तों आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।